उसी राजस्थान के जैसलमीर इलाके में एक ऐसा बातिव यत्र मिलता है जुधार को शिलंका से जोगता है कहते हैं कि लंका के राजा रामन नहीं ये वीना इजात की जिस रामन के हस्त वीना कहें या रामन हत्ता इसमें साथ सुरों का जादू मिलता है कहते हैं कि दामर की इसी वीना की तरह हजारों साल बाद एक राजकुमारी भी सीहन दीश में चित तौड़ करके सफर पर निकली थी और दुर्गों की उस दुर्ग में पहुची थी जो बादुनों से बात किया करते हैं कता कहती है कि साल 1300 के आसपास का वक्त रहा होगा जब से हाला दीश यानि श्रिलंका के राजा रहे होंगे गंधर वसीन और गंधर वसीन की बीटी हुई होगी बदमावती जो घोरों को दोड़ाना जानती होगी दलवार बाजी करना जानती होगी और खुबसूरत इतनी कि दर्ती पर उस जैसा दूसरा गून न रहा होगा कथा कहती है कि उस राजकुमारी का चित तोड़ के राजकुमार रतन सेंच से हीना मन तोके में संबाथ कराया होगा दोनों के बीच प्रीव के आग चली होगी और एक दिन स्वयमवर में राजकुमारी पद्मावती ने राजा रतन सेंच को अपना जीवन साथ ही चुन लिया होगा कथा का एक वर्जिन कहता है कि पद्मावती यानि पद्मुनी ने खुद से शेष्ट तल्वारबास को स्वयमवर में चुमावती दे होगी और राजा रतन सेंच से तल्लाबाजी के साथ साथ दिल यहार गई होगी जिसके बाद पद्मिनी ने उस क्ले में कदम रखा होगा जो सथियों से अजे रहा होगा जिसके वजए पता का कोस कोस तक दिखते रही होगी